देहरादून में शराब के एक ठेके को लेकर प्रदेश के दो नौकरशाहों में ठन गई है। एक अधिकारी ने ठेके में अनियमितताओं को लेकर लाइसेंस निलंबन की कार्रवाई की तो दूसरे ने इस पर स्टे लगाकर ठेके को खुलवा दिया। मामले में पहले अधिकारी आईएएस अधिकारी के आदेशों की प्रतिष्ठा का था तो उन्होंने पत्र लिखकर दूसरे अधिकारी से निलंबन की कार्रवाई खारिज करने की वजह पूछ ली और ठेके को खुलवाने से इनकार कर दिया। बता दें, मामले की शुरुआत डीएम की जनसुनवाई कार्यक्रम से हुई, जहां उपस्थित स्थानीय निवासी, महिलाओं और बुजुर्गों ने शिकायत करते हुए बताया था कि राजपुर रोड की ओपन लॉन्च बिल्डिंग स्थित शराब की दुकान में खुले में शराब पिलाई जा रही है, जिसकी वजह से महिलाओं और युवतियों का यहां से निकलना दुर्भर है। डीएम ने जब इस पूरे मामले की जांच एसडीएम सदर से कराई तो सामने आया कि ओपन लॉन्ज बिल्डिंग के बेसमेंट में अवैध रूप से बार संचालित हो रहा है। द लीकर हब शराब बिक्री के अलावा आसपास कई अवैध दुकानें खोखे लगवाकर शराब सेवन में जुड़े सामान बिकवा रही है। बेसमेंट में अत्यधिक मात्रा में शराब की बोतलें और सेवन के लिए उपयोग में आने वाले कप और गिलास भी बरामद हुए। इस जांच रिपोर्ट के आने पर डीएम ने पाँच लाख की चालानी कार्रवाई करने के साथ ही शराब की दुकान के लाइसेंस को पंद्रह दिन के लिए निलंबित करने के आदेश जारी किए। वहीं इस मुद्दे को लेकर दोनों अधिकारियों के बीच कलमें खिंच गई और आबकारी आयुक्त हरिचंद सेमवाल ने डीएम के आदेश के विपरीत निलंबन में स्टे देकर उसी दिन दुकान को खुलवाने के आदेश जारी कर दिए। शराब की दुकान के निलंबन आदेश पर स्टे दिए जाने की जानकारी मिलते ही मोहल्ले के लोगों ने डीएम से इस बात का फिर विरोध जताया। डीएम ने शराब की दुकान खुलवाने से इनकार करते हुए आबकारी आयुक्त को पत्र भेजकर कहा कि उनके आदेश में कमी बताई जाए कि आखिर किस आधार पर निलंबन के आदेश को निरस्त किया गया। साथ ही डीएम ने आबकारी आयुक्त के स्टे ऑर्डर के परिप्रेक्ष्य में दुकान खुलवाने से इनकार कर दिया। उन्होंने आबकारी आयुक्त से कहा कि जो भी आरोप दुकान पर लगे हैं वो संयुक्त जांच में पुष्ट हुए हैं।